Audio Jungle.
नमस्कार, स्वागत है आपका INBCN की खास पेशकश खास मुलाकात में। एक संगठन को चलाने के लिए एक नेता की जरूरत होती है और हम अपने जीवन में देखते, चाहे राजनीति हो चाहे कोई भी संगठन हो, उसमें जो नेता होते हैं तो वो नेतागिरी करने पर उतारू हो जाते हैं। तो उनके बीच और जो उनके संगठन के बाकी सदस्य हैं उनके बीच का समन्वय साधना बड़ा कठिन हो जाता है। लेकिन जो सच्चा नेता होता है, जो उनका लीडरशिप करता है, वो जब भी उसको सवाल पूछा जाए कि भाई आप तो नेतागिरी करने आए, तो वो जवाब ये देता है कि मैं नेतागिरी नहीं, मैं तो साथी हूं। और जब ये साथी बन जाता है तो वह संगठन अग्रसर हो जाता है, संगठन में समन्वय का अभाव नहीं रहता और जो चीजें मुश्किल होती है बड़ी आसान होती नजर आती हैं। तो हम जिस नेता से आज बात करने वाले हैं वो हमारे मित्र भी हैं और इनसे बातचीत करते करते जो हमने ऑफलाइन कैमरा बात की, एक प्रेरणादायी व्यक्तिमत्व की हम बात कर सकते हैं। जी हाँ, आज हमारे साथ में है शिवकुमार यादव जी, जिनका मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं स्टूडियो में। शिवकुमार यादव जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
शिवकुमार यादव जी के बारे में मैं आपको बता दूं कि जेबीसीसीआई के, अ, मेंबर तो हैं ही, साथ में कोल इंडिया लिमिटेड की जो सबसे बड़ी संगठन है, श्रमिक संगठन है, अ, एच एम एस, इसके केंद्रीय अध्यक्ष हैं, जिसके लिए हम इनको बधाई भी देते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात जो एक अचीवमेंट रहा है, अ, शिवकुमार यादव जी कि जेबीसीसीआई के माध्यम से आपने लगभग 2,80,000 श्रमिक जो है, अ, कोल इंडिया के श्रमिक है, ऑल ओवर इंडिया में सभी स्टेट में रहते हैं, उनके लिए उन्नीस प्रतिशत, उन्नीस प्रतिशत तक फीसदी का वेतन में आपने इजाफा कराया है। तो ये अनुभव कैसा रहा, ये जर्नी कैसी रही, उस कमेटी की मेंबरशिप में आपको क्या-क्या अनुभव आए, हम आपसे, हमारे दर्शक भी आपसे जानना चाहेंगे।
जी, पहले तो मैं सबसे पहले BCN चैनल का बहुत बहुत धन्यवाद करूंगा कि कोयला मजदूरों की आवाज़ सुनने के लिए आपने अपना कीमती समय दिया और मुझे यहाँ पर बुलाया, उसके लिए धन्यवाद आपका।
जी,
आज जेबीसीसीआई 11 जो है हमारा अभी 19 और 20 तारीख की डेट में फाइनल हो गया है।
जी।
ये हमारे कामगारों के लिए बहुत खुशी की बात है और ये आपने जैसा बताया है कि ये पूरे भारत के हमारे जितने कोयला मजदूर कामगार भाई हैं, ये उनका विषय है और पूरे हिंदुस्तान में लगभग कोल इंडिया के 2.5 लाख के लगभग कामगार हैं हमारे, और सिंगरैनी जो हमारी तेलंगाना राज्य में खदान है वहाँ के भी मिला के ऐसे 2,80,000 कामगारों का ये जो निर्णय हुआ है वो उन पे सभी को उस पर फ़ायदा मिलेगा और उसका सभी उनके परिवार के लोगों को फ़ायदा मिलेगा। और ये अपने आप में एक ऐतिहासिक निर्णय हुआ है जेबीसीसीआई का, क्योंकि ये जो ग्यारहवा था, इसके पहले यानी दसवें दस वेज बोर्ड हो चुके हैं। इसकी सीमा पाँच साल की रहती है, कुछ दो तीन वेज बोर्ड की चार साल भी रही है, लेकिन अधिकतर सब पाँच साल की रही है।
जी।
तो ये जो वेज बोर्ड है अपने आप में बहुत मायने रखता है, क्योंकि जिस विपरीत स्थिति में कोयला मजदूर काम करता है और corona काल में जिस तरह से विपरीत स्थिति में काम करके भारत की रीढ़ की हड्डी जिसे कहा जा सकता है, कोयला मजदूरों ने अपने आप में देश को उन्नति की ओर ले जाने के लिए बिजली का उत्पादन बाकायदा बना रहे, उसके लिए जिस तरह हालात में काम किया है, उसके लिए जो हमारे अधिकारी और हमारे पांचों संगठन के नेता हैं, उन लोगों का तहे दिल से तो मैं पहले तो धन्यवाद कहूँगा, क्योंकि उन हम सब लोगों ने मिलकर हमारे कामगार भाइयों को एक बेहतरीन तो नहीं लेकिन एक अच्छा तोहफा जरूर दिया है।
जी।
19 परसेंट एम जैसे आपने जानकारी में आपके आया है कि 19 परसेंट एम में हम लोगों ने साइन किया है। उसके बाद में बाकी जो भत्ते हैं उसमें 25 परसेंट की वृद्धि करके उस पर किया है। और कई सबसे महत्व का जो इसमें मुद्दा है, जो सामाजिक सुरक्षा का, जो सबसे ज़्यादा हमेशा उसको हम लोग ध्यान नहीं दे पाते थे, जो भारत के संविधान में एकदम स्पष्ट है कि किसी भी लड़के और लड़की यानी एक मेल और फीमेल में कभी भी भेदभाव नहीं करना चाहिए।
जी। जी।
लेकिन कुछ कारण से मुझे नहीं मालूम है कि ये जेबीसीसीआई के पहले हमारे नेता और अधिकारियों की तरफ से ऐसी भूल क्यों हो रही थी।
बिल्कुल सही बात है, नहीं होना
हमारे यहाँ पर अगर कोई कामगार की मृत्यु हो जाती है तो वो कामगार के बदले में अगर उनका बेटा 12 साल का है तो उनको लाइफ रोस्टर में रखा जाता था और 18 साल की उम्र तक के वो पत्नी को गुजारा भत्ता दिया जाता था, कैटेगरी वन का बेसिक दिया जाता था।
जी। हम्म हम्म। जी।
लेकिन अगर वो अगर लड़का नहीं है और अगर बेटी है तो उन्हें ना, ना तो लाइफ रोस्टर में रखा जाता था, ना उन्हें रोजगार दिया जाता था।
हम्म हम्म हम्म।
ये अपने आप में एक प्रश्न चिन्ह था कि बेटे को नौकरी और बेटी को क्यों नहीं, ये भेदभाव क्यों।
जी।
जब मैं जेबीसीसीआई का सदस्य बना तो मैं अपने कामगारों के बीच में एक वादा किया था सबके सामने कि भाई देखिए, जब आप लोगों की उम्मीदें बहुत है मुझसे, मुझे मालूम है कि लोगों को कई जो विरोधी है भले वो कुछ भी बोलेंगे, लेकिन जो कामगार मुझे जानते हैं और अच्छी तरह से मुझे पहचानते हैं, इसी का सब कामगारों का ही आशीर्वाद है कि जो हमारा यानी जेबीसीसीआई मेंबर बनने के पहले भी WCL में हम लोग प्रथम क्रमांक में यूनियन को लेके रखे हैं और पूरे कोल इंडिया में भी एच.
जी।
एम. एस. फर्स्ट नंबर पे है।
तो जब हम फर्स्ट नंबर पे हैं तो लोगों की आशाएं हमारे ऊपर बहुत ज़्यादा थी कि हम लोग कुछ अच्छा करेंगे। तो बिल्कुल
बिल्कुल वाजिब है कि जो आप फर्स्ट नंबर, पहले नंबर पे, तो आपने ये मुकाम, आपके संगठन ने मुकाम हासिल करने के लिए बहुत सारे प्रयत्न किए होंगे और सक्सेस भी आपने पाया होगा। जी।
जी, तो उसी उसी बेस पे हमने अपना वादा किया था कि पैसे में बढ़ोतरी में थोड़ा 19-20 हो जाएगा, लेकिन जो सामाजिक सुरक्षा का मामला है उसमें कोई भी हालत में समझौता नहीं करूंगा और कम से कम मेरे रहते हुए मैं कोई भी हालत में इसमें कहीं पर भी कोताही नहीं बरतूंगा और अपने पूरा जो शक्ति है, जो हमारे कामगार भाइयों के आशीर्वाद से मुझे दुआएं मिली है, कुदरत ने मुझे जो आशीर्वाद दिया है, उसका पूरा इस्तेमाल करते हुए मैं पूरी ताकत से वो जरूर कराऊंगा। और वो कुदरत ने और हमारे कामगारों की दुआएं मेरे को बिल्कुल साथ दी और उसका परिणाम है कि इस पहली बार हमारे जितना सामाजिक सुरक्षा का मुख्य मुद्दा जो था कि बच्चियों को भी लाइफ रोस्टर में रखा जाएगा और बेटियों को भी नौकरी दी जाएगी। अभी नया जो मामला फंसा हुआ था उस पर भी निर्णय हो चुका है कि शादीशुदा विधवा या तलाकशुदा बेटी को भी रोजगार दिया जाएगा, बहन को भी रोजगार दिया जाएगा। एक मामला था जिसमें लिखा था कि विधवा बहू को नौकरी देंगे लेकिन बहू को नहीं देंगे, लेकिन कई ऐसे मामले थे जिसमें ससुर का मृत्यु के बाद जो इकलौता बेटा रहता था उसको नौकरी के लिए जैसे उसका प्रपोजल जाता था उस बीच में उसकी भी मृत्यु हो जाती थी। तो ऐसे समय में सिर्फ बहू और छोटे बच्चे रहते थे, उनको नौकरी नहीं मिलती थी। लेकिन इस समझौते में उनको भी नौकरी देने का निर्णय हो गया है, जो अपने आप में ऐतिहासिक है। यानी जो हमारी महिलाएं, बहनें हैं और बेटियां हैं, उनके साथ पूरी तरह से इस बार इंसाफ हुआ है और सबको रोजगार मिलेगा, ये हंड्रेड परसेंट गारंटी हो गई है।
मुझे लगता है शिव कुमार जी की ये जो जानकारी आपने साझा की है, ये कई लोग होंगे जो यहाँ पे दर्शक देख रहे हैं, उन्हें इस बारे में पता ही नहीं चला। सिर्फ बात करने से नहीं होता कि महिला और पुरुष में समानता होनी चाहिए, ये प्रयास होने चाहिए और ये प्रयास को जब सफलता मिलती है तो बहुत अच्छा लगता है। ये अपने आप में, मैं आपने जैसे कहा कि ये ऐतिहासिक निर्णय है और हम भी कहेंगे ये ऐतिहासिक तो है, लेकिन आप सोचिए कि कितने ऐसे घर आज सुखी होंगे जो सचमुच इस, इसमें जिनको इसकी जरूरत होगी। एक मैं आपसे पूछना चाहूंगा, ये जेबीसीसीआई की जो आपने ये पहली बार अटेंड की थी तो अब ये आपका ये अनुभव कैसा था कि इतनी बड़ी आप एक जिद लेके चले थे कि यार मुझे तो ये करना है कि एक पैसों में तो बढ़ोतरी करनी है, लेकिन ये करने के लिए स्ट्रगल भी करना पड़ेगा क्योंकि बहुत सारे विरोधाभासी भी वहां पर हुए होंगे, तो ये आपका अनुभव कैसा रहा?
जी, देखिए, ये जो आ, समझौता हुआ है पैसे की तो बढ़ोतरी को अगर आप देखें तो जितने भी समझौते हुए हैं सबसे ज़्यादा एमजीबी को अगर अपन काउंट ना करें तो पैसे में अगर कन्वर्ट कर दें तो कामगार को हमारे जनरल मजदूर से लेकर हमारे कैटेगरी लास्ट वाले जो सबसे सीनियर वर्कर हैं उनकी सैलरी में यानी जो उनका पेमेंट है सबसे हाईएस्ट बढ़ोतरी हुई है।
जी।
ये पहला हमारा ग्यारहवा वेज बोर्ड है।
वेतन समझौता है जिसमें इतनी बड़े पैसे की बढ़ोतरी हुई है। और ये छोटा मोटा नहीं है, कम से कम बीस हजार से लेकर सत्तर हजार रुपए महीने की एक एक वर्कर की बढ़ोतरी हुई है। ये अपने आप में मायने रखती है, बात रखती है।
बिल्कुल मायने रखता है।
और सुरक्षा के साथ सुविधाओं का बहुत सारा हुआ है। छुट्टी एक हमारी सबसे महत्व का था कि बाबा साहब आम्बेडकर जी का, जिन्होंने संविधान लिखा है, जिन्होंने हमारे लिए प्रेरणा स्रोत है, उनके नाम पे हमारा जब उनके इसमें चौदह तारीख के इसमें हमारे यहाँ छुट्टी नहीं थी, वो इस बार में उसको भी डिक्लेयर किया है, एक एक्स्ट्रा छुट्टी हमारी डिक्लेयर हो गई है बाबा साहब आम्बेडकर जी की जयंती के इस पे से। ये एक हमारी नई उपलब्धि है। और भी बहुत सारे मामले हैं पढ़े लिखे बच्चों के लिए जो हमारे इसमें निर्णय हुआ था कि उनके क्वालिफिकेशन के हिसाब से उनको रोजगार दिया जाएगा, उसको छोड़ दिया गया था, उस पर भी बातचीत हुई है और उस पर भी निर्णय लेने के लिए तय कर दिया गया है।
जी।
ऐसे कई मुद्दे हैं जिस पे मैं बोल सकता हूँ। 116 मामलों पे, मुद्दों पे हम लोगों ने बात किया था।
मामले।
116 में से चार पांच मामलों को छोड़कर बाकी सब पे बहुत सारी बहस हुई है और अधिकतर जो मामले थे उसमें निर्णय हुए हैं। और ये अपने आप में ऐतिहासिक है कि हर विषय पे हम लोग ने चर्चा की। और रही बात कि मेरा जो अनुभव की, तो अनुभव में ऐसा है कि देखिए, मेरे से एक उम्र में एक छोट दो जन तो अभी नए मेरे से भी छोटे थे, लेकिन मैं अपने सबसे कम उम्र का और मेरा कोई बैकग्राउंड नहीं था, क्योंकि बाकी लोगों का सबका बैकग्राउंड है, भले मेरे से उम्र में छोटे रहे होंगे, उनका बैकग्राउंड बड़े नेता के इस पे से हुए हैं, तो इसलिए मैं उनके बारे में नहीं, लेकिन मैं एक कामगार का बेटा पहली बार यानी गली से दिल्ली भेजा गया हूँ। और जब मैं वहाँ पर गया तो मैं अपने आजू बाजू में बैठे लोगों को देखा तो कोई दो बार का सांसद था, कोई एक बार का विधायक था, तो कोई मंत्री रहा हुआ था, कोई इस लेवल के अनुभवी लोग थे बहुत बड़े लेवल पे। तो वहाँ पर जब मैं पहली बार गया तो मुझे लगा कि मैं बहुत अदना सा छोटा सा आदमी हूँ, मैं इनके बीच में क्या कर पाऊँगा, क्योंकि जो अधिकारी भी थे वो आईएएस सीनियर ऑफिसर थे और बाकी सब डायरेक्टर सीएमडी से नीचे कोई नहीं बैठता है उस मीटिंग में। तो आप सोचिए वो क्या सिचुएशन होगी। लेकिन कामगारों का जो आशीर्वाद था, ये जो जितना सब कुछ हुआ है इसमें सिर्फ कामगार का ही योगदान है, मैं दूसरे का नहीं बोलूंगा। इसमें एकदम स्पष्ट है, तीन चार जो बड़े नेता हैं उनको छोड़कर बाकी हमारे जितने जेबीसीसीआई के सदस्य हैं सम्मानित, जैसे मेरे एक करीबी साथी जो मेरे सहयोगी रहे हैं सिद्धार्थ गौतम जी, कांग्रेस के इसमें इंटक से हमारे अनूप सिंह जी नए चुन के आए, वो अभी एमएलए भी हैं वो, उसके बाद में हमारे बीएमएस के केपी गुप्ता जी और हमारे संगठन के सीनियर लीडर नाथूलाल पांडे जी, इनके चार लोगों के विशेष सहयोग से और बाकी चार पांच जो नेता हैं उनको छोड़ के बाकी सभी सम्मानित सदस्यों के अर्थक प्रयास और सहयोग से इतनी बड़े जेबीसीसीआई को अच्छे तरीके से हम लोग कर पाए। मैं इनका तहे दिल से हमेशा स्वागत करूंगा और हमेशा ऋणी रहूंगा कि इन लोगों ने कामगारों की आवाज़ को बुलंद करने के लिए मेरी एक बात जुबा से अपनी जुबा को मिलाकर, कंधे से कंधा मिलाकर साथ दिया और कामगारों का बेहतरीन वेज बोर्ड फाइनल किया।
आपकी सफलता के लिए हमारी टीम भी आपको बहुत आपका अभिनंदन करती है।
एक नेता होना, इतने बड़े संगठन को पूरे भारतवर्ष के लेवल पे चलाना, आप उसके केंद्रीय अध्यक्ष हैं, तो विरोध स्वाभाविक है, आपको विरोधक भी होंगे, कई बार आपके ऊपर में टीका टिप्पणी भी होती है, उसको आप कैसे लेते हैं?
ये तो अपने आप में एक अच्छी बात होती है। किसी भी नेता की अगर बुराई होने लगे तो समझ लेना चाहिए कि वो नेता आगे बढ़ रहा है, कि वो बदनामी, हाँ, क्योंकि देखिए कैसा है कि बोलते हैं दाग सफ़ेद कपड़े में है तो कभी ना कभी वो अच्छे भी होते हैं।
जी। मतलब उसकी बदनामी में कुछ ना
<laughs> क्योंकि कारण ये, हम गलत नहीं कर रहे हैं, खुद का आत्मविश्वास आपके साथ रहता है। आप जिस कंपनी में जिस कामगार के लिए काम कर रहे हैं वो कामगार आपके खिलाफ नहीं है, बाकी कौन खिलाफ में ये आप मुझे लगता है नहीं देखना चाहिए। और मुझे लगता है कि जितना विरोधी, अगर वो विरोध नहीं करेंगे तो वो विरोधी कैसे होंगे?
बराबर।
वो तो उनको करना चाहिए, अच्छी बात है, और वो कर रहे हैं, जब तो मैं इतना आगे जा रहा हूँ। तो इसलिए वो तो मुझे मुझे आशीर्वाद के तौर पे मुझे मेरा विरोध कर रहे हैं मुझे लगता है, और मैं उसको पॉजिटिव में लेता हूँ। बिल्कुल मैं किसी के खिलाफ में नहीं, जो मेरा विरोध करता है या मुझे भला बुरा कहता है, भगवान उनको इसी तरह सद्बुद्धि दे, उसी तरह वो मेरा प्रचार करते रहे, मैं यही चाहूँगा।
एक बात बड़ी बुरी लगती है जब हम देखते हैं, पत्रकार के दृष्टिकोण से देखते हैं, सामाजिक दृष्टिकोण से देखते हैं, कई बार नेतागण जो होते हैं तो वो क्या होता है कि हम नेता, खास करके मैं श्रमिक संगठन के तक मर्यादित रह के ही बात करूंगा कि जितने भी श्रमिक उनसे के साथ में जुड़े हुए हैं, उनके परिवार के बारे में सोचे, उनके भलाई के बारे में सोचे, लेकिन हम लोग देखते हैं, भले ही ये मेरा सवाल जो है कोल इंडिया से जुड़ा हुआ नहीं होगा, लेकिन एक आम इंडस्ट्री के मैं बात करूंगा, तो कई बार हम देखते हैं कि ये इंडस्ट्री बंद हो गई यूनियन के चलते, यूनियन के नेतागिरी के चलते, तो आपका क्या दृष्टि, क्यों ऐसा होता है कि यूनियन लीडर के चलते कई इंडस्ट्रीज भी बंद हो जाती है?
जी, आपका सवाल बिल्कुल जायज़ है और आज हिंदुस्तान में ट्रेड यूनियन की नेतागिरी लगभग इसी तरीके से चल रही है। देखिए, ऐसा है कि उद्योग होना बहुत महत्व का है।
बिल्कुल।
उद्योग रहेगा तो ही कामगार रहेगा, कामगार रहेगा तभी रोजगार रहेगा, रोजगार रहेगा तभी आम जनता का परिवार पालन पोषण कर सकेगा। तो इसके लिए हमको पहले कंपनी देखना है, उद्योग देखना है, उद्योग के बाद में हमें अपना कामगार देखना है, कामगार के बाद में अपने जो उनके आश्रित हैं उनके ऊपर ध्यान देना है। लेकिन होता कैसा है कि हम कामगारों के मसीहा बनने का बहुत ज़्यादा नया चस्का लग जाता है, वो हो जाता है। और लगातार क्या होता है कि जो राजनीति वाले लोग रहते हैं उनको एक थोड़ा सा गलतफहमी हो जाती है कि हम राजनीति में बहुत मेहनत करते हैं और हम यहाँ पे कुछ कर नहीं पाते हैं, ट्रेड यूनियन की नेतागिरी करेंगे अगर हम लोग तो बहुत पैसा कमा लेंगे और बहुत सारा रुतबा कमा लेंगे, लेकिन ऐसा होता नहीं है। फिर वो गलतफहमी में जब शिकार होकर जाते हैं और कामगार उनको हाथों हाथ ले लेता है और उनको लगता है कि हम बहुत बड़े नेता बन गए हैं, लेकिन और उस गलती में वो नेता लोग अपने ईमान को बेचकर कामगारों के जो ज़रूरत की चीज़ें हैं उससे समझौता करके उद्योगपतियों से, कंपनी के जो अधिकारी है उनसे समझौता करके जब उनका सौदा करना चालू करते हैं व्यक्तिगत स्वार्थ के लिए, उस दिन से सब कुछ खत्म होने लगता है और वहीं से शुरुआत होती है कंपनी की बर्बादी की, कामगारों का नुकसान होने की।
पतन होना शुरू हो जाता।
और नेता तो भले अपने आप को आगे बढ़ा लेता है, लेकिन वो सब कुछ खत्म कर लेता है। लेकिन आपके सामने ये भी उदाहरण होगा, जिस जिसने भी कामगारों को धोखा दिया है वो एक भी नेता ऐसा नहीं होगा। चंद दिनों तक बहुत सुखी दिखेगा, बाद में आपको वो भी उसी रास्ते पे दिखेगा जहां पर उसने कामगार को छोड़ दिया है। इसलिए मुझे लगता है कि जो नेता लोग हैं उन्हें ये जरूर सोच लेना चाहिए कि कामगारों के दर्द के साथ कभी समझौता नहीं करना चाहिए। उनके साथ जो हो सके, ठीक है, ऐसा भी नहीं कि उनका हक दिलाने के लिए आप कंपनी बंद करा दो, उद्योग बंद करा दो। उद्योग को चलाते हुए जितने समझौते हो सकते हैं जिसमें हमारे कामगार का नुकसान भी ना हो और उद्योग का भी भला हो, क्योंकि उद्योग चलेगा जब भी हमारा देश सुरक्षित रहकर आगे बढ़ेगा।
शिव कुमार जी, आपकी जर्नी के बारे में जो है आपने बताया, लेकिन हर बार जो चीजें जो है हमारे मन जैसे नहीं होती। जैसे आपने ये जेबीसीसीआई की मीटिंग की, उस दौरान भी बहुत सारे मुद्दे आपने रखे होंगे, लेकिन कई चीजें ऐसी हुई होगी जो आपको पसंद नहीं आई या जो आपके मन मुताबिक नहीं हुई, उसका मलाल है आपको? और अगर मलाल है तो वो किन चीजों का?
अब जी बिल्कुल है, क्योंकि देखिए मैं पूरे चाहकर भी जो मेरे मन में जो मलाल है वो मैं बोल नहीं पाऊंगा। कारण ये कि क्या है कि मुझे अपने लोगों के खिलाफ में बोलना पड़ेगा। इसमें सच्चाई है कि जेबीसीसीआई में जिस तरह जाकर मैं बैठा और जो उम्मीदें थी कि हमारे कामगारों के नेता वो कामगारों के लिए लड़ाई लड़ेंगे और मैनेजमेंट अधिकारी, अधिकारी भी तो इंसान ही है, कोई बाहर के तो है नहीं।
जी। जी।
इंसान का दर्द इंसान जरूर समझता है। और जब हमारे अधिकारियों से हम लोग अगर लड़ते, लड़ना मतलब व्यक्तिगत कोई लड़ाई नहीं है, विचारों की लड़ाई है। जब हम अपनी मांगे सही तरीके से रखते और उस समय अधिकारी नहीं मानते तो मुझे लगता कहीं ना कहीं अधिकारी दोषी है। लेकिन मैं इस पूरे वेज बोर्ड में देखा कि अधिकारी तो थोड़ा थे, उससे कई गुना ज्यादा हमारे नेता लोग थे जो कोई भी हालत में नहीं चाहते थे कि कामगार का भला हो। अब उसके पीछे उनकी क्या मंशा थी मुझे नहीं मालूम। हर मीटिंग में मैं अपने आप को असहाय महसूस करता था कि क्या कारण है कि इतने बड़े-बड़े लोग, इतने बड़े-बड़े नेता, इतना बड़ा-बड़ा नाम है इनका, लेकिन यहाँ पर वो कामगार के खिलाफ में क्यों बोल रहे हैं, क्यों नहीं करना चाहते हैं वो, तो मालूम नहीं, मुझे नहीं समझ में आ रहा था। लेकिन अब मैं किसी पे क्या छिटाकसी करूं, क्योंकि घूम फिर कर सब कुछ अच्छा हो चुका है। जिन्होंने भी जो किया है, अब इस जमाने में किसी का छिपता नहीं है। पहले जब मीडिया नहीं थी, लोगों को नहीं जानकारी थी, अब तो एक एक पल की जानकारी थी कि अंदर में किसने क्या किया क्या नहीं किया। इसलिए हम अपने मुंह से अपनी तारीफ करें तो भी अच्छी बात नहीं है। हमने जो किया नहीं किया वो सब लोगों के बीच में है, और जिन लोगों ने गलत किया है वो भी लोगों के बीच में है। कामगारों अब खुद निर्णय लेना है कि जो लोगों ने अच्छा किया है उनको जरूर अपना आशीर्वाद दे के रखें, और जिन लोगों ने अच्छा नहीं किया है उनके साथ आप क्या कर सकते हैं वो आप जाने। लेकिन हम अपने तरफ से पूरा जो आपसे वादा किए थे अपने कामगार भाइयों से, उसको 100% निभा के आए हैं और भविष्य में भी जितना हो सकेगा जरूर कामगारों के लिए अच्छा करने के लिए करेंगे।
शिवकुमार यादव जी, आप खुद एक श्रमिक परिवार से बिलोंग करते हैं, आपके पिताश्री जो थे खुद एक श्रमिक थे, और जब आप एक नेता बन गए हैं और ऐसे जब अचीवमेंट लेके जब आप श्रमिकों के बीच जाते हैं, उनके परिवारों के बीच जाते हैं, मैं ये सवाल इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि लगभग ढाई लाख, मतलब अगर हम दो लाख अस्सी हजार का आंकड़ा हम लोगों ने शेयर किया तो उसमें एक परिवार में चार सदस्य भी अगर लेते हैं तो लगभग ये बारह लाख का परिवार हो गया। और जब आप इनके बीच में जाते हैं तो ये पूरे परिवार वाले का प्यार आपको मिलता है, तब आपको कैसे लगता है?
वही तो सबसे बड़ी कमाई है, पैसा तो मायने रखता ही नहीं है।
जी।
और इतना जो आगे आज मैं इतना कम समय में, इतनी कम उम्र में ये जो बुलंदी मिली है, ये तो उन्हीं का तो आशीर्वाद है, उन्हीं का तो प्यार है, जो कामगारों ने मुझे हाथों हाथ रखकर, मेरे को सबसे बड़ी मेरी कमाई वही लगती है कि जिन कामगारों को जो मन में था कि कोई हमारा साथ देने के लिए आए, और उनके कामगारों के इसमें मैं कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत भी कुछ कर पाया, जिसके कारण उन्होंने मुझे हाथों हाथ लिया और अपना आशीर्वाद देकर आज प्रथम क्रमांक पे भी बिठा के रखा है। और मैं जब भी आप देखें, मैं जिस भी एरिया में जाता हूँ अपने कंपनी के या पूरे दूसरे भी जगह, तो वहाँ पे कई सौ की संख्या में लोग मुझसे मिलने के लिए, मेरा स्वागत करने के लिए इकट्ठे हो जाते हैं। जब वो परिवार के साथ में, या मैं किसी परिवार के लोगों को जब रोजगार दिला देता हूँ, जैसे अभी ये जो हमारा निर्णय हुआ है, ये बच्चियों को नौकरियों का वाला, ये लगभग मेरे को लगता है कि पूरे कोल इंडिया में कम से कम चार से पाँच हजार परिवार को नौकरी मिलेगी।
जी। बिल्कुल।
और ये चार पाँच हजार बच्चों के इसमें, भले मैं उनको नहीं जानता, वो मुझे नहीं जानते होंगे, लेकिन जिन परिवार को नौकरी नहीं थी, अब जब नौकरी मिलेगी तो उनके जो माँ होगी या उनके भाई होंगे या छोटे बच्चे होंगे, उनके जो दुआएं लगेगी, वही तो सबसे बड़ी कमाई है हमारी। वो हमेशा कैसा है कि जो दुआएं होती है, आशीर्वाद होता है, उसको कोई, कोई उसकी कीमत नहीं है, वो अनमोल है। और वो अनमोल चीज़ मुझे मिलती है, तभी तो ये अपने आप में प्रेरणा मिलती है। नहीं तो मैं इतनी बड़ी लड़ाई इतने सारे लोगों के साथ कैसे लड़कर जीत सकता था। ये जीत का पीछे का जो है पूरा का पूरा श्रेय मेरे कामगार भाइयों और उनके परिवार की दुआओं का है, जो उनके आशीर्वाद के कारण मैं आज इस तरह से लड़कर सब कुछ करा सका।
शिवकुमार यादव जी, बहुत सारे दर्शक हमारे बीच में जब ये आपका जो इंटरव्यू देख रहे हैं, उसमें कई ऐसे युवा भी हैं और युवतियां भी हैं जिनके मन में ये लालसा होगी कि हमने भी कभी लीडरशिप करनी चाहिए, नेता बनना चाहिए, चाहे वो किसी भी फील्ड में हो। तो आप उनको क्या चलते चलते आप बताएंगे कि एक लीडर में क्या क्वालिटीज होनी चाहिए, आप क्या सलाह देंगे?
मैं बिल्कुल, आप देखिए कि मैं सबसे ज़्यादा उन पे ही ध्यान देता हूँ। मेरे जब और आप हमारी मेंबरशिप देखेंगे WCL में साढ़े दस हज़ार मेंबरशिप है, जिसमें से लगभग सात हज़ार मेंबरशिप की एज पैंतालीस साल से कम होगी।
और कम से कम पाँच हज़ार से की संख्या कम से कम तीस हज़ार से तीस साल से कम की होगी। मैं युवाओं साथियों के इसमें बिल्कुल ध्यान रखता हूँ। हमारे जितने ट्रेनिंग प्रोग्राम है नेशनल या इंटरनेशनल लेवल पे मैं नए नए हमारी बच्चियाँ जो हैं लगी हुई या हमारे जो भाई लोग हैं, उनको सबको मैं भेजता हूँ ट्रेनिंग के लिए, लोगों को सीखने के लिए। अपने साथ जेबीसीसीआई में आप मेरा देखिए ग्यारह बेच बोर्ड के इसमें मैंने सबसे ज़्यादा अपने कामगार साथियों को अपने साथ लेकर गया, उनको वो अनुभव दिखाने के लिए कि देखो जेबीसीसीआई क्या होती है। हमारे कई कामगार जिन्होंने कभी वो फोटो में भी नहीं देखा था, उनको मैं प्रत्यक्ष जाकर वो सब चीज़ दिखाया हूँ। तो वो गर्व महसूस करें और वो अपने आप को एहसास करें कि हम कामगारों का भला कैसे कर सके। मैं यही कहूँगा अपने आपके माध्यम से कि नेतागिरी उद्योग या पैसा कमाने का माध्यम नहीं होता है। यहाँ दुआएं और लोगों का भला करने का काम होता है। और जिस दिन आपने लोगों का, कामगारों का भला किया तो पैसा और बाकी सब शोहरत अपने आप मिल जाती है, किसी को मांगना नहीं पड़ता। सिर्फ लोगों का भला करो, कुदरत अपने आप आपका भला कर देगा। हमारे जितना युवा साथी हैं उनसे यही गुजारिश है कि अगर आप पढ़े लिखे हैं, ज़्यादा अनुभवी है, तो अपना अनुभव अपने पास मत रखिए, अपने अनुभवों का कामगारों के भले के लिए इस्तेमाल करें, जिससे आपका भी भला होगा और हमारे कामगार भाइयों का भी होगा।
बिल्कुल सही बात कही आपने। आप किसी भी फील्ड में हो, किसी भी क्षेत्र में हो, लेकिन अगर आप नेता बनना चाहते हैं या किसी टीम को लीड करना चाहते हो, ये भाव आप में जरूर होना चाहिए कि आप अपने टीम के सदस्यों के दर्द को समझे, उनकी डिमांड को समझे और उसे सही तरीके से उसका निराकरण करने की क्षमता आप में आप डेवलप करें। निरंतर सीखते रहना, निरंतर लोगों को समझना और समझकर लोगों को सहायता करना, ये मैं समझता हूँ कि अच्छे लीडर की एक अच्छी पहचान होती है। शिवकुमार यादव जी, हम आपका फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत करते हैं, आपका अभिनंदन करते हैं आपके अचीवमेंट के लिए, आपके सक्सेस के लिए और आपके पूरे जो परिवार है उस परिवार को मैं, जो आपका परिवार आपका घरेलू परिवार तो है ही, साथ ही आपका जो ये श्रमिक संगठन का परिवार है उसके उनको शुभकामना देता हूँ, आपके कार्य को शुभकामनाएं देता हूँ और आपके यहाँ आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको।
Audio Jungle.